नमस्कार दोस्तों, mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ लहसुनी मैगी। मैगी हजारों बार बनाई होगी आपने, पर इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो दो चम्मच मैंने सरसों का तेल डाला है, थोड़ा सा उसमें जीरा डाल दिया है और लगभग वन टेबल स्पून मैंने लहसुन छील के बारीक कट करके डाला है। दो हरी मिर्चें डाल दी है और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैगी हमारी एक एकदम बिल्कुल नए तरीके से बन रही है। आपने कभी इस तरीके से मैगी को ट्राई नहीं किया होगा तो ज़रूर करिएगा, आप सबको बहुत पसंद आएगी। और पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अब डालेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज और प्याज डालने के बाद थोड़ी देर तक प्याज को भी इस तरीके से भून लेंगे। हल्का सा गोल्डन कलर आने लगा है प्याज में तो हम डाल रहे हैं मटर। मटर का सीजन है इसलिए मैंने मटर डाला है। आप इसके जगह पे शिमला मिर्च, गाजर, बीन्स जो भी सब्जी डालना चाहते हैं उसे डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे बस एक कप के करीब मटर डाल दिया है और मटर डाल के भी हम भून लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसी तरीके से बराबर चलाते हुए भूनेंगे। बहुत ही लाजवाब बनके तैयार होती है मैगी और बहुत जल्दी बन जाती है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने सारी चीज़ों को भून लिया है। मटर थोड़ा सा पक चुका है तो अब हम डालेंगे बारीक कटा हुआ बड़े साइज़ का एक टमाटर। टमाटर डालने से बहुत ही अच्छा खट्टापन आता है इसमें, तो टेस्ट और भी बढ़ जाता है। टमाटर को हल्का सा मैश कर ले रही हूँ ताकि जब हम मैगी बनाएं तो इसका जो टेस्ट है पूरी मैगी में आए। तो यहाँ पे देखिए अब हम डाल देंगे टमाटर डालने के बाद पानी। तो यहाँ पे लगभग मैंने एक गिलास पानी डाला है। कप से नापेंगे तो दो से ढाई कप पानी होगा। तो इसे डालने के बाद एक बॉयल आने देंगे। उससे पहले हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जो मैगी का मसाला आता है ना, वो मैंने दो पैकेट डाल दिया है। इसके बाद डालेंगे थोड़ा सा नमक और आप अगर ज़्यादा स्पाइसी बनाना चाहते हैं तो थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर भी डालिएगा, जो कि मैंने डाल दिया है। आप तीखा कम पसंद करते हैं या बच्चों के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्च स्किप कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाली है दो मैगी का पैकेट, जो दस से बारह रुपये का एक पैकेट आता है मैगी का, उस पैकेट को मैंने डबल डाल दिया है। और इसे डाल के अच्छे से इस तरीके से पकाएंगे। मैगी बहुत ही जल्दी पक जाती है तो इस तरीके से अच्छे से मिला लेंगे सारी चीज़ों के साथ में। और ये देखिए दो मिनट और मैगी तैयार। बस अब हम इस मैगी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप अगर इसमें थोड़ी सी ग्रेवी रखना चाहते हैं तो जब पानी हमने डाला था दो से ढाई कप, उससे आप थोड़ा सा ज़्यादा डाल दें। अब डालेंगे हरी धनिया, गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और गर्मा गर्म मैगी को सर्व कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम लहसुन के टेस्ट वाली, अगर आपको लहसुन पसंद है तो आपके लिए ये मैगी बिल्कुल परफेक्ट है। तो यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा गार्निश कर लिया है हरे धनिए से। और मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। और मेरी ये मैगी की रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।